बार जो मैं सारी क्लासेस लेके आ रहा हूँ सारे सेमेस्टर का, वो उस लेवल का लेके आ रहा हूँ। मैं इतनी मेहनत करना चाहता हूँ इस बार जितनी सोची नहीं होगी। सारी क्लासेस जो मैं एक घंटे की करता था उसको मैंने बोला क्या भाई दो घंटे की करो क्लासेस को। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं Anuj kumar singh Shiksha Dham में आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आ, बहुत सारे बच्चों का क्वेरी आ रहा था कि सर हमारे एग्ज़ाम जितने भी कोर सब्जेक्ट थे वो ख़त्म हो चुके हैं और ख़त्म होने के बाद अब हमें आगे किस सब्जेक्ट की कैसे तैयारी करनी है। हालांकि 18-19 तक रेगुलर कॉलेज के एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएंगे, एसओएल वालों को थोड़ा समय मिल गया है और semester 1 वाले बच्चे तो अभी आएंगे ही, उसके हिसाब से चलेगा। तो बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि सर हमारा इस बार पेपर कुछ बच्चों का बहुत ही अच्छा गया, चाहे कॉर्पोरेट अकाउंट का हो, कॉस्ट अकाउंट का तो मैक्सिमम बच्चों का पेपर अच्छा गया, बोल रहे थे सर इजी पेपर आया था। कॉर्पोरेट का पेपर टफ ही रहता है, फिर भी कुछ बच्चों का अच्छा, कुछ बच्चों का थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, डिपेंड बच्चों ने तैयारी कैसे की थी। अब बच्चे कह रहे हैं कि सर हमें कुछ स्टार्टिंग से बता दीजिए कि हमारे सेमेस्टर 3 में और सेमेस्टर 5 में, एक वाले बच्चे तो अभी नए होंगे, क्या-क्या सब्जेक्ट्स होंगे जो कि हमें मिलेगा, उसकी तैयारी हम स्टार्टिंग से करना चाहते हैं। मैंने स्टूडेंट को बोला यार अभी थोड़ा सा एग्जाम दे दो, थोड़ा सा रुक जाओ। बोला नहीं सर, क्योंकि अब सेमेस्टर हमारा 3 आएगा, हम सेकेंड ईयर में आ चुके हैं और जो अगला है वो बच्चे कह रहे हैं हम सेमेस्टर 5 में भी आ चुके हैं, जो सेकंड ईयर वाले थर्ड ईयर में, तो अब आपको तैयारी आगे की करनी पड़ेगी, यानी अपने फ्यूचर ओरिएंटेड। तो बच्चों का बुक्स वगैरह मांगना था, तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूं जो आपका इनकम टैक्स सेमेस्टर 5 का और सेमेस्टर 3 का है नहीं, फाइनेंशियल मैनेजमेंट। बच्चे कह रहे थे सर बुक हम स्टार्टिंग में ले लेंगे, तो मैं आप सभी स्टूडेंट को क्लियर कर दूं कि अभी मैंने इसके सॉल्यूशन मेरे पास देखो अभी as it is he questions paper ही पड़ा हुआ है, क्योंकि मैं पेपर में लगा था। तो अब मैं इसके सॉल्यूशन करने जा रहा हूँ सेमेस्टर 5 वाले का, बहुत जल्द ये भी मार्केट में आ जाएगी। और सेमेस्टर 3 वाला फाइनेंशियल मैनेजमेंट का भी सॉल्यूशन कर रहा हूँ, वो भी बहुत जल्दी मार्केट में आ जाएगा। तो सर हम बुक्स वगैरह सारी चीज़ों पे एक बार इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि आने वाला जो है वो किस तरीके से आपका रहेगा सारा एग्जाम। तो bcom के अंदर बेसिकली अगर मैं आपसे बताऊं तो अभी ना एक तो semester 1 होगा। semester 1 वाले बच्चे जितने भी आपसे जूनियर हैं उन बच्चों को तो पता ही नहीं होगा कि bcom कैसे पढ़ना है, तो उसके बारे में तो अलग से वीडियो लेके आएंगे। और एक आपका स्टार्ट होगा सेमेस्टर 3, 2 वाले बच्चों को बहुत बेहतर तरीके से पता है कि भैया सेमेस्टर क्या होता है, अब वो पूरा पूरा घुल मिल गए हैं। और सेमेस्टर 5 वाले बच्चे तो अच्छे से जानते ही हैं कि क्या करना है, नहीं करना है, कैसे करना है।
आ, एक मुझे मुझे एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगा कि जब मैं बच्चों से डिस्कस कर रहा था तो कुछ ऐसे बच्चों से भी मैं ज़्यादा डिस्कस करता हूँ कि आप क्लासेस क्यों नहीं ले रहे थे, क्यों नहीं पढ़ रहे थे। तो एक तो कॉमर्स स्ट्रीम को ना वही बच्चे खराब कर रहे हैं कॉमर्स वाले। अगर हम कॉमर्स के स्टूडेंट कॉमर्स के रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, अब आप सिंपल सी बात है, जो साइंस वाले बच्चे होते हैं वो अपने स्ट्रीम अपने सब्जेक्ट की रिस्पेक्ट करते हैं। हम साइंस वाले हैं, वो बहुत कॉन्फिडेंस बोलते हैं भाई साइंस ले रखी है, कॉमर्स वाली कॉमर्स ले रखी है। तो आप इस सब्जेक्ट को बिल्कुल भी ऐसा ना समझे। अगला टेन्योर फिर से आ गया है गवर्नमेंट का, बहुत सारी चीज़ें इस पर बहुत चीज़ें बदलेंगी और कॉमर्स वालों के लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आएगी। तो मैं स्पेशली आप सभी से कहूँगा bcom अच्छे से करना। और एक बात और भी है कि मैंने काफ़ी बच्चों से पूछा तो पूछा कि भाई आप सभी क्लासेस ले रहे हो, कैसा लग रहा है? बोल रहे सही है। फिर मैंने कुछ बच्चों से बोला कि क्लासेस नहीं ले रहे थे जो बच्चे, उनसे बोला कि भाई आप भी क्लासेस ले लो, आपके भी अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। बोला नहीं सर हम कर लेंगे। मैंने कहा कि देखो तुम्हारे कॉलेज के तो सारे बच्चे क्लासेस ले रहे हैं। बोले सर वो क्लासेस इसलिए ले लेते हैं, आपका कोर्स सस्ता है, वो ले लेते हैं, थोड़े बहुत डाउट वाउट क्लियर हो जाता है। तो एक ये वर्ड जो उस बच्चे ने बोला ना, तो फिर मुझे बड़ा वो चुभा एक तरीके से वर्ड कि यार ये सस्ता है इसलिए ले रहे हैं, मैं सोच रहा हूँ कि मैं बहुत अच्छा करा रहा हूँ, तो मैं फीस के मामले में तो गया ही नहीं, मैं तो सोच रहा था कि मैं बेस्ट करा रहा हूँ। लेकिन उस बच्चे ने मेरी पूरी आंखें खोली कि सर आप ठीक है बच्चा ले लेता है एंड टाइम पे, बस थोड़ा बहुत प्रिपरेशन पेपर दे दे। तो इस बार मैंने डिसाइड किया है कि प्राइस नहीं, इस बार बच्चे बोलेंगे कि भाई मैं इसी कोर्स को लूं। मुझे एक बार को ऐसा भी लगा कि प्राइस को बढ़ा देते हैं तो शायद बच्चों के मेंटेलिटी चेंज होगा कि भैया प्राइस ज़्यादा है तो अच्छा पढ़ा रहे होंगे, क्योंकि कुछ लोगों का होता है। लेकिन फिर वो बच्चे का क्या होगा जो बच्चे अफोर्ड नहीं कर पाते, जो बच्चे हमारे यूट्यूब पे वीडियो देख के पढ़ते हैं, उनको हेल्प मिलती है। ऐसा नहीं है कि बच्चों ने रिस्पॉन्स नहीं किया। हाँ, हम मेरे सब्सक्राइबर मैं मानता हूँ इतने तेज़ी से नहीं आते, नहीं बढ़ते हैं, कॉलेज के पेपर ख़त्म होते ही वो चैनल को अनसब्सक्राइब भी कर देते हैं। सो ठीक है, ऐसा बस सिंपल सा फंडा जो मुझे लगता है बच्चे सोचते हैं यार काम निकल गया हटाओ। तो मैं आप सभी बच्चों को इस बार जो मैं सारी क्लासेस लेके आ रहा हूँ सारे सेमेस्टर का, वो उस लेवल का लेके आ रहा हूँ। मैं इतनी मेहनत करना चाहता हूँ इस बार जितनी सोची नहीं होगी। सारी क्लासेस जो मैं एक घंटे की करता था उसको मैंने बोला क्या भाई दो घंटे की करो क्लासेस को, डेढ़ से दो घंटे करो, कम से कम तो पढ़ाएंगे ही नहीं।
मैं क्वालिटी के स्टूडेंट के माइंड में होना चाहिए कि ये सब्जेक्ट्स पढ़ना है तो वहां से पढ़ लो। मैं ये चाहता हूँ एक बेंचमार्क सेट करना। तो इस बार बहुत मेहनत, नोट्स वगैरह बहुत मेहनत से बनाए हैं, तो आप सभी बच्चों को यही बताना था बस। चलो सो चलता रहता है, वो तो लाइफ का पार्ट है। बाकी कॉमर्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको बहुत ही आगे लेके जाएगा, लेकिन आपका मेंटेलिटी थोड़ा सा ऐसा हो चुका है कि यार ठीक है ध्यान नहीं देते। भैया bcom पे अच्छे से ध्यान दीजिए। आगे आने वाले सब्जेक्ट्स अगर मैं आपको बताऊं तो इतने बेहतरीन बेहतरीन सब्जेक्ट्स हैं। semester 1 वाला बच्चा जो भी देख रहा हो आपके जूनियर है, उसका फाइनेंशियल अकाउंट जो हम पढ़ाएंगे, बाकी और भी सब्जेक्ट्स है उनका बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन मैनेजमेंट और भी सब्जेक्ट्स है, लेकिन फाइनेंशियल अकाउंट जो है उसका एक सब्जेक्ट है जो कोर सब्जेक्ट है, जो मैं पढ़ाऊंगा, जो हमारे पास अवेलेबल है क्लासेस में, उसकी बात कर रहा हूं। semester 3 वालों के लिए फाइनेंशियल मैनेजमेंट और प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग दो सब्जेक्ट्स आ रहे हैं। फाइनेंशियल मैनेजमेंट का पूरा का पूरा ये 10 ईयर रिकॉर्ड कर दिया है, पूरा का पूरा बुक फाइनेंशियल मैनेजमेंट का बुक का नाम है आरपी रस्तोगी, आरपी रस्तोगी, पूरा का पूरा रिकॉर्ड कर दिया है, जिससे किसी बच्चों को कोई दिक्कत ही ना हो। प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग थ्योरी का है। लास्ट इनकम टैक्स तो देखो मैं रिकॉर्ड कर ही नहीं सकता, लेकिन हाँ कुछ चैप्टर्स किए हैं। इनकम टैक्स का फंडा ऐसा रहता है कि हर साल चेंज हो जाते हैं, नई नई अपडेशन आती है, तो मुझे इनकम टैक्स का अपडेशन करके सारी चीजों को लेके फिर बनाना पड़ता है। मैनेजमेंट अकाउंट एकदम ये भी रिकॉर्ड हो चुका है और ऑडिटिंग भी रिकॉर्ड हो चुका है। तो सर क्या इस बार रिकॉर्डिंग क्लास होगी? नहीं, मैंने कहा जो रिकॉर्डेड है जिस बच्चों को बहुत जल्दी करना है, मैं फोल्डर डालने जा रहा हूं कोर्स के अंदर, नए कोर्स सारे लॉन्च कर देता हूं मैं, फोल्डर में डाल देता हूं मैं, जिसको जैसे करना होगा। बाकी लाइव क्लास मिनिमम 1.5 आवर की होने वाली है। मतलब इस बार मैं उन्हीं बच्चों को रिक्वेस्ट करूंगा ज्वाइन करें जो कि रियली पढ़ना चाहते हैं और गुड मार्क्स स्कोर करना चाहते हैं, और लाइव क्लास जरूर अटेंड करिएगा। लाइव क्लासेस जो मेरी स्टार्ट होगी, क्योंकि 19 को पेपर खत्म है, तो मैं 20 जून से लाइव क्लास स्टार्ट कर दूंगा। हाँ एक डिसएडवांटेजेस मैं थोड़ा सा ये भी स्केयर्ड हूँ कि sol वाले बच्चों को तो पेपर ही जुलाई में है, उनके लिए फिर मैं बाद में अलग से कुछ अरेंजमेंट करूंगा। ये रहा बात फीस स्ट्रक्चर का, तो फीस स्ट्रक्चर नॉर्मली हमारा जैसे पहले भी बहुत बच्चों ने ज्वाइन किया है 499। हम इस बार फीस को कुछ भी इंक्रीमेंट नहीं कर रहे हैं, 499। इसके अंदर बल्कि हमने डिस्काउंट दे दिया है, जो 20 तारीख से पहले कोई भी बैच ज्वाइन करेगा उसको 449 का बैच पड़ने वाला है। 20 तारीख से पहले कोई भी बैच ज्वाइन करता है, 20 तारीख के बाद फिर से अगेन ये प्राइस 500 का हो जाना है। तो आप सभी ध्यान रखिए, जिस बच्चे को लगता है, जिस बच्चे को ट्रस्ट है, वो बच्चा ज्वाइन हो सकता है। बाकी यूट्यूब पे यूट्यूब पे भी वीडियो आएंगी, लेकिन यूट्यूब पे थोड़ी सी लेट आती है वीडियो। और लाइव क्लास, इसके अंदर हमने डाउट के लिए स्पेशल प्रोविजन, पहले मैं अकेले डाउट सॉल्व करता था, तो डाउट सॉल्व करने में क्या होता था, बच्चों को डिले हो जाता था, बच्चे वहां पे नाराजगी करते थे कि सर डाउट सॉल्व नहीं हुआ। अब मैंने हर सब्जेक्ट के लिए अपने अंडर, जैसे सेमेस्टर तीन एफएम में मैंने दो और भी अपने साथ टीचर को अलाइन किया है, जो कि वो भी डाउट सॉल्व करेंगे, जिससे कि आपके डाउट क्विकली सॉल्व हो पाए। और गारंटीड है इसके अंदर डाउट नहीं आएंगे, क्योंकि मैं पूरी बुक ही रिकॉर्ड करने जा रहा हूं। इसके बाद सेमेस्टर फाइव के अंदर भी मैं दो टीचर को अपने अंदर अलाउ अला, मतलब कि मैं कर रहा हूं, जिसके अंदर कोई डाउट नहीं आएगा। तो आपके मैं सब्जेक्ट्स की बात करूं तो ये सारे सब्जेक्ट्स हैं। हाँ, सेमेस्टर तीन में मैं कुछ सब्जेक्ट लिखना भूल गया, जैसे कि एक बिजनेस मैथमेटिक्स भी आएगा, ये सिर्फ और सिर्फ ऑनर्स वाले बच्चों के पास होगा। और सेमेस्टर और चौथा सब्जेक्ट इसमें होगा बिजनेस स्टैट्स। ये प्रोग्राम जितने भी सब्जेक्ट लिख रहा हूं मैं यहाँ पे, वो सारे के सारे कोर सब्जेक्ट है, चाहे बच्चा एसोल, चाहे बच्चा रेगुलर, चाहे बच्चा एनसीएफ, दिल्ली यूनिवर्सिटी का बच्चा है तो उसके तो मिलना ही पक्का है। एक सब्जेक्ट और भी इसमें ऐड कर देते हैं, बिजनेस इकोनॉमिक्स, बिजनेस इकोनॉमिक्स, ठीक है ना, ये सब्जेक्ट्स है। तो इस बार जो बात मेरे मन में लगी है ना, उसको मैं खुद प्रूव करूंगा। मैं जीतोड़ मेहनत, और इस बार की क्लासेस जो है, बहुत बच्चों का डिमांड था कि सर लेट करना, तो मोस्ट प्रोबेबिलिटी है कि इस बार की क्लासेस आठ से दस तक लेके जाऊंगा मैं क्लासेस इस बार, ठीक है ना। ये रहेगा हमारा सारा का सारा प्रोविजन। तो होपफुली आप समझ रहे होगे। बाकी बुक्स वगैरह के लिए परेशान ना होइए, बुक्स सभी आ जाएंगे। मैं सभी का बुक एक बार नए एडिशन आ जाए तो मैं आपको बता दूंगा। होपफुली लंबी वीडियो हो गई है, लेकिन काफ़ी टाइम हो गया था, कोई वीडियो आया नहीं था, तो बस इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया। आप कॉमर्स को बिल्कुल भी ऐसे मत समझिए, जब भी बताएं कि भैया कॉमर्स ले रखा है तुम्हें, जैसे साइंस वाले बच्चे के अंदर कॉन्फिडेंस होता है, आपके अंदर भी होना चाहिए। हमारा कॉमर्स कम्युनिटी इतना स्ट्रांग नहीं है क्योंकि कॉमर्स वाले स्टूडेंट ही उसको स्ट्रांग नहीं करना चाह रहे हैं। मैं सभी बच्चों से जितने भी हैं, इन फ्यूचर आप जॉब करोगे, हमेशा जहां भी जाओगे अपनी सैलरी हाई करके बताना है कि भैया हम ये काम करते हैं, तब आपकी रिस्पेक्ट होगी। कम सैलरी में काम नहीं करना है। आगे आने वाले वीडियो में करियर अपॉर्चुनिटी, जो बच्चे सेमेस्टर सिक्स का पेपर खत्म हो चुका है उससे रिलेटेड एक आगे क्या फर्दर करियर में करें उससे रिलेटेड वीडियो आएगी। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। होपफुली आप अच्छे से एग्जाम दे रहे होंगे। अभी आप एग्जाम पे फोकस करिए पूरा का पूरा। जिस बच्चे को अपना सीट रिजर्व करना है वो सीट को अपना रिजर्व कर सकता है, प्राइसेस बता दिया है।
आप जाके बाय कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में नंबर और कुछ भी डिटेल चाहिए आपको तो ले सकते हो। Thank you so much, मिलते हैं।